तो हमने इससे निकाली सबसी जिसमें सेताने निकालते हैं एक दूसरे पर चड़े हुए और खजुन के गाभे से पास पास उच्छे और अंहूर के बाद और जैदू और अना किसी बात में मिलते और किसी बात में अलग इसका फ़ल देखो जब फ़ले और इसका पकना बेशक्त इसमें निशानिया हैं इमान वालों के लिए पाहो बहार नेमतों के फवाइद और मज़ेता हर दिल अजीज नित नहीं पकाने की तरह की परमगनी मधनी सिलसला आपका देखाँ पात ताजे सम्त वो जीशान गया अल्हम्द लिल्ह रबालमीन वस्त्राट वस्त्राम आले सेदिल अंभिया व लुल्म सलीम आम अबाद वाओ विल्लह इन श्चेतान रर्जीम बिस्म ल्लह रह्मान रर्रहीम अस्त्राट वस्त्राट वस्त्राम आले के या रसिल अल्लह वाला आलिका वास्थाबिक या नूर अल्लह अस्त्राट वस्त्राट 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 वाला वाला आलिका वास्थाबिक या नूर अल्लह Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh फत्र जीज पाकिस्तान की मशूर आलम वादी हुन्जा में डाक्टर पाल डी वाइट और डाक्टर एगवर्ट जी टूमी की एक मुशाइदादी तहकीक के मताबिक इस दूर दराज वादी के लोग बहुत ही कम बीमार पड़ते और तबी लुए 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 साल से हाब जाएं मस्कूरा डॉक्टर्स के मुताबिक गोस्तवील उमर के साथ काबल रक्ष सहथ में दीगर आवा मिल जैसे जहनी सुकून साफ आब वहा और मितवाजिन सब्जियों पर मुच्तमिल गिजा वगेरा का भी काबल जिकर किरदार है लेकिन इन सब तर मुस्तधार इस असबादी के हर शच्छ के गर में बिल खुसूस एक फल के दुरकी पहतात है जिसका फल तरदावारी मौसम में ये लोग नसिब खूब सहर होकर खाते हैं बनके खुश करके पूरे साल मुफ़ते तरीकों से जिरे खुराख रखते हैं नीज इसकी गिरी से तेल हासल करके ख खाना पकाने राश्डी करने और अफजाश हुसर के लिए भी इस्तेवार करते हैं यकीन आप पर तचस्स होंगे कि वह ऐसा कौन सा घरमामूली फल है जिसे खाकर बादी हुंसा के लोग इतनी तवीर उमर और सहब पर जिन्दे की गुजार रहे हैं तो मद्दी शेरे के न एफिकर्ट, फार्शी में जड़्डालू और उर्दु मौला में खुबानी कहते हैं उन्यादी तोर पर खुबानी का ताल्ब पोदो के कबीले, खानदाने गुराब से हैं आरू, आरू बखारा और चेरीज, खुबानी के करीबी ताल्ब दारूने से हैं उन्यादी तोर और खुबानी का तालुक परोसी दुल्ट चीन से है जहां ये हजारों साल कबल एक जगली फल के तोर पर जानी जाती थी रफ्टा रफ्टा खलके खुदा जब इसकी खुब्यों से वाकिफ हुई तो खुबानी ऐसी मग्मून हुई कि इसे बूनाफ फैद्फुल वफा का चांद और एड आफ दिस संग सूरज की अंडे जैसे खिताबात से नवाजा गया खुबानी शिकद्र आजब के जरीए यूनान के रास्ते यौरप में मुतारिफ हुई और खुब मग्मूल हुई लेकिन मुस्द्दिका जराके मुसाबिक रौमन चैजीब के जमाल के बाद खुबानी भी यूरप में नापैद हो गई और एहल यूरप अपनी जहालत के अंधिरों में इसकी खुब्यों को भूल बाल गए यहां तक कि मुस्लिम चैजीब की बरकतों यारी मुस्लिमानों के जरीए ये उंद्रिस के रास्ते यूरप में तुबारा मुचारिफ हुई और वहां से अमरीका और असेनो ऐसी मद्बूल हुई के आज दुनिया की कुल पेदावार में नवे फिसद इस्सा सिर्फ अमरीकाता है और खुद अमरीका अपनी कुल पेदावार का नवे फिसद इस्सा अपनी एक रियासत केलिफर्णिया से हासल करता है गजाई त्हकीक के मुताबिक खुबानी में वाफिर मिगदार में इंतहाई जूरजम गुलकोस विटामिन A, C, रिबो फिलेविन, नाइसीन के साथ, कैर्शिम, फास्वरस, फौलाद, नीज, सोडियम, सिल्फर, मैग्मीस, क्रोबार्ड, और ब्रोमाइन की जूस्टी मिगदार भी पाए जाती है नादीन, खुबानी का तवील उमरी और सदा सहतन लखने का रास इस तो भरपूर मिगदार में मौजूद क्रेटो नाइट्स, बीटा करोटीन, और लिकोटीन की मरहूने मिननत है क्रेटो नाइट्स बेरसल एंटी अक्सिडेंट है एंटी अक्सिडेंट जैसा कि हमने पहले बियान किया था कि हमारे निजामे जिसम को फ्री रेडिकल्स की तबातारियों से बचाने का कुद्ध का बेमिसाल हिपाज़ती इंतिजाम है जो सब्जियों और फ़लों से ही हमें हासिल होते है ये क्रेटो नाइट्स ना सिर्फ हमारे जिसम के कुद्धती मुदाफ़ती निजाम को ताकतवर रखते है बनके साथ ही जिसम में खल्यों की अफजाइश को मुर्ज़ब रखते हुए फ्री रेडिकल्स की बिना मौसर के दारुख है याद रहे जिसम के अंदर गयर दरूरी खल्यों की पैदावार यानि रसूलियों ही पेशीद की अख्तियार करके कैंसर की शकल अख्तियार करती है तो शाथ ही फॉला की बर्पुर मुझूद्धी की बिना खुबानी का खाना खुण की कमी का भी मौसर अगाल है और इस हकीकत से एले चीन सद्यों से आशना है समाने कदीम में भी चीन के हुकामा हजराथ ऐसे खावातिन हजराथ जिनकी गंगत जब्दी माल हुआ तरती थी को खुबानी ही बत्वर खुराथ तज्वीज किया करते थे लहाज़ा लगसीर के आज़े मुब्तला हजराथ या खावातिन के मकसूस ऐयाम में खुबानी का ज़्यादा से ज़्यादा खाना कुद्वती तरीके से खुबी कमी दूर करता है नीज खुबानी मुझूद वीटा के रुटीन खुबानी में शामिल कॉलिस्ट्रोल को आकसीडेशन से महफूज लगता है जो खुबानी में ज़्यानों में जब कर हार्ट अटेक का बन्यादी सबब बनता है तो वही खुबानी में बिटामिन A की बर्पूर विगदार आखों के हसास परदो यानि लैंसिस को भी फ्री रेडिकल्स की जबाकारियों से महफूज लखने का मौसरकुदती इंतिजाम है मुक्तसर खुबानी में मौझूद लीगर क्रेटोनाइट्स के इलावा उनकी कभी मीनाई की कमजोरी दिल के अमराज हड़ियों की तकालीफ से बचाओ के साथ साथ अजबाजी मुसरतों के भी बरकरार रखते है नहीं एलेचीद का मुतफिक का नजरिया है कि खुबानी हवातीन के अमराज में जो एक मुसर होने के साथ साथ अजबाज से हुसन में भी नयाद अफरंगेज है यू खुबानी के ताज़ा फूरों का रस चीन में बिल खुसूस नासिफ कास्मेडिक अश्या में जोरी बन्यादी जुस्क के तर पर इस्तिमाल होता है बनके इसकी ताज़ा पत्यों का रस एक्जिमा घदर खारिश वगरा में भी आप इस्तिमाल किया जाता है और खुबानी की गिरी से हासल किये गए तेल के तरिश्वाती नताइच इस पर इशालला खुश खुबानी के स्लिश्रे में तफसिली बात होगी क्योंके अब वक्त लुआ है कुछ है लज़त का जहां हमें तैयार करनी है खुबानी की कुछ हैरत तंगेज रसिपिस जो के चरदेगी आपकी तविए को बागो बहार तो आईए चलते हैं नेमते बाट तजे सम्त हो जी शान गया साथ ही मुन्शिय रहामत का कलम दान गया साथ ही मुन्शिय रहामत का कलम दान गया नेमते बाट तप जे सम्त बाट जी शान गया कुछ है लज़त में खुशाम भी नाजरीन दो अश्रा कब्ल जब कष्टक का रवाज आम न था उस सक्ष हमारी आज की पहली रेसिपी बहत पसंद और बड़े शौक से खाई जाती थी पराने वक्तों के लोग आज भी स्याश्रा होंगे लेकिन हमारी नई नसर के लिए शायद ये एक बिल्कुल नई चीज़ हो लेकिन जाके में इसका अपना ही म्यार है तो नाजरीन आज की हमारी पहली रेसिपी है खुबानी डिलाइट इसके लिए अज़्जा दरकार है खुबानी दूद चाइना ग्रास चीनी संक्तर काब अरब्बा तो आईए खुबानी डिलाइट की तरकीद करते हैं बिस्मिल्ला ररह्मान रर्खीम सबसे पहले एक कप दूद लेकर इसे बॉाइल करेंगे रहमत का कलम हिदान गया साथगी मुन्मुन्शिये रहमत का कलम हिदान गया नेमते बाटेता जे सम्त वो जी शान गया नादरीन दो शाने पर हम इसकी आग दी भी करेंगे और इसमें एक टेविल स्पून चाना गिरास शामिल करेंगे और इसे मसलसल मेश करेंगे कि चाना गिरास दूद में हलो जाए नादरीन इसे मसलसल लाएंगे ताकि चाना गिरास रूकमल इसमें हलो जाए चाना गिरास के हलो ले पर हम इस पर दो टेविल स्पून चीरी शामिल करेंगे और इसे भी बिक्स करेंगे नादरीन चीरी के हलोने पर अब इसमें सारा अध़ तोटी कटी खुबानी शामिल करेंगे और साथ ही आधा तीस्पून संसरे का मुरब्बा और सिस्पें मिलाएंगे मैं आधर इसे एक जोश देंगे जोशाने पर ये मुकमल तैयारे और अब से डिशाउट करेंगे नाधरीन इसे फ्रिज में रखके ठंडा करें या वैसी थोड़ी दे के लिए छोड़ दें तो ये थंडा होकर जम जाएगा लिए नाधरीन मिठी मिठी खुछ जाएगा हलकी फलकी खुबानी डिलाईंग तैयार है नियमते बाट तज सम्त वो जी शान गया नियमते बाट तज सम्त वो जी शान गया साथ ही मुनशिय राहमत का गलम दान गया साथ ही मुनशिय राहमत का कलम दान गया नेमते बाट तब जे संत वो जी शान गया नेमते बाट तब जे संत वो जी शान गया साथ ही मुन्मुन शीये राहमत का कलम दान गया साथ ही मुन्मुन शीये राहमत नाजरीन आप शाथ हमारी प्रेश करदा मुक्तलि चट्नी रेसिपिस पर हैरान हो यह शायद गुमान करें कि हम बिल खुसूस चट्नियों को फरोग दे रहे हैं लेकिन याद रहे कि चट्नियों की तारीख हमारे खानों में काफी तवील है और दरजनों ही सेक्डों चट्नियां सेक्डों बरस से सीरा बसीरा चली आ रही हैं हम तो सिफ इने मजीद तहकी के साथ आपकी नजर पेश कर रहे हैं ताके आपकी सहथ और खानों की रोनक मजीद जबाला हो तो आज की हमारी दूसी रस्पी है खुबानी चट्नियों इसके लिए अज़द अरकार हैं खुबानी, सिर्का, अधरत, लक्नी मिर्च, खुश खुबानी और नमक तो आईए खुबानी चट्नियों की तरकीब करते हैं सबसे पहले दो सो ग्राम खुबानी का पैस्ट तैयार करेंगे इसके लिए पहले हम इसकी गुठ्टिया निकालेंगे नियमते बाट तज सम्त वो जीशान गया नियमते बाट तज सम्त वो जीशान गया साथ ही मुन्शिय रहा नाजीर गुठ्टिया जाव हो गई और अब ग्रेंडर में इसका पैस्ट तियार करेंगे साथ ही मुन्शिय रहमत का कलम दान गया नियमते बाट तज सम्त वो जीशान गया नियमते बाट तज सम्त वो जीशान गया साथ ही मुन्शिय रहमत का कलम दान गया साथ ही मुन्शिय रहमत का कलम दान गया नियमते बाट तज सम्त वो जीशान गया है और हम आजा कप सिर्का फ्राइपान में डान का इसे गरम करेंगे साथ ही मुन्शिय रहमत का कलम दान गया सिर्का गरब होने पर तीर टेविल स्पून चीरी शामिल करेंगे और आज को कम करेंगे और चीरी को सिर्के में हन करेंगे चीरी हन गयाने पर अब इसे हम खुबानी का पैस शामिल करेंगे साथ ही एल टेविल स्पून अबरग आदा ती स्पून जखनी मिर्च आज जरालकी करेंगे और एक टेविल स्पून स्पून तरे का मुर्बा तीर उदद कर्टी खुश्कुर्बाली शामिल करेंगे आदा ती स्पून नमग और इसे अच्छी तरह मिक्स करेंगे आद को हम जरा तेज़ करेंगे नाजरी साथ इसमें हम थोड़ा सा पाने शामिल करेंगे नेमते बाट ताजे सम्त वो जीशान गया नेमते बाट ताजे सम्त वो जीशान गया और उसे अब उत्ता पकाए लिए कि आजा पानी इसका खुश्क हो जाए राहमत का कलम दान गया साथ ही मुन्शी राहमत का कलम दान गया नेमते बाट ताजे सम्त वो जीशान गया नेमते बाट ताजे सम्त वो जीशान गया और अब इसे डिशाउट करते हैं लीजे नादरीन रस भरी हास्नेदार खुवारी शक्नी तयार है ताजे सम्त वो जीशान गया नेमते बाट ताजे सम्त वो जीशान गया साथ ही मुन्शी रहामत का कलम दान गया साथ ही मुन्शी रहामत का कलम दान गया नेमते बाट ताजे सम्त वो जीशान गया नेमते बाट ताजे सम्त वो जीशान गया साथ ही मुन्शी रहामत का कलम दान गया साथ ही मुन्शी रहामत का कलम दान गया साथ ही मुन्शी रहामत का कलम दान गया आज की औरी तीसी रसिपी है एक बन्फरिद हेवान कुन रसिपी शाही खुबानी इसके लिए ज़द ररकार है खुबानी खशखाश प्यास घरी मिर्च अदरग शिम्ला मिर्च अलुम खारा ताली मिर्च कुकिंग आईल और नमन तो आईए शाही खुबानी की तरकीब करते हैं बिस्मिल्ला और अख्वान और रखीम सबसे पहले आदा कप कुकिंग वाईल फ्राइपैन में डाल कर इसे गर्म करेंगे कुकिंग वाईल गर्म होने पर हम आद को दीवा करेंगे और नाजीर है उस पे शाविल करेंगे दो टेबिल स्पून खाश-काश का पैस्ट खाश-काश का पैस्ट खासर करना बहुत आसान है इसका तरीका रात को हम खाश-काश धोकर और पाने भीगोकर सारी रात के लिए छोड़तेंगे सुबह पैस्ट खाश-काश-काश-काश-काश-काश-काश-काश-काश-काश-काश-काश-काश-काश-काश-काश-काश-काश-काश-काश-काश-काश-काश-काश-काश-काश-काश-काश-काश-काश-काश-काश-काश-काश-काश-काश-काश-काश-काश-काश-काश-का नाज़ी इसके साथ ही हम एक अबर कड़ी प्यास शामिल करेंगे और इसे इतना बुलेंगे कि इसका कच्छापन खत्म हो जाए नेमते बाट ताजे सम्त वो जीशान गया नेमते बाट ताजे सम्त वो जीशान गया नाजरीन प्याज और खाश खाश भून कर तयार है और अब से मजीद मसाल जाट का इदाफा करेंगे तीस से चार अरत कटी हरीमिर्च शाबिल करेंगे एक इज़ पारी कटी अद्रक आदा तीस पून साबद काली मिर्च नवक हसने जाएका और से मजीद थोड़ा सा बूनेंगे नादरीन अब इसमें 125 ग्राब कटी खुबारी शाबिल करेंगे और इसे भी इसके साब त्राइ करेंगे नादरीन तक्रीव पांच फिंट हम इसे त्राइ करेंगे नादरीन खुबानी भूनकर त्यार चुकी है और याद रखिए इस रेशिपी में खुबानी का भूनना बहुत जरूरी है परना आपकी रेशिपी खराब हो जाएगी अब इसे शामिल करते है पांच से छे अदद आलो बखारे पानी भीगे हुए और आलो बखारे का पानी भी इसके साथ ही शामिल करेंगे है नाजरीन अब इस सहल की आएच पर पांच से छे मिन का दम देंगे साथ ही मून्न शीय रहामत का कलम दाने गया साथ ही मून्न शीय रहामत का कलम दाने नाजरीन आउम तोर पर फ़लो को खाने के बाद ही खाया जाता है जो कि नहीं गलत है, नहीं जाने ये गलत रहाज कैसे चल पड़ा, क्यूंकि फ़ल हमेशा खाने से पहले ही खाने चाही है फैज़ान सुन्त में अमीर एल सुन्त जामर बरकाते मालिया रकम फरमाते हैं हमारे प्षल आकर में खाने का रहाज है जबके हुज़त इसलाम इमाम गजाली रखनतुल्ला ने फरमाते हैं कि अगर फ्षल हो तो पहले वो पेश किये जाएं कि तिबी लिहाज से इसका पहले खाना ज़्यादा मवाफिक है ये जल्द हाजन लोते हैं लिहाजा इनको मेदे के निचले सेवे होना चाहिए और कुराने पाक से भी फल के मकदम होने पर आगाई हासल हुई सुरह वाक्षा की आयत 90 बीस एक्किस पे इशाद हुआ सर्जमा का अंजली माद और मेवे जो पसंद करें और परिंदों का गोश जो चाहें इसी तरह आला अख़त इमाम एमर्जा खां अले रह्मत और रह्मार रवायत तकल करते हैं खाने से पहले तर्बुस खाना पेट को खूब धो देता है और बीवारी को जड़ से खत्म कर देता है और नावरीन जब बजाते खुद फाली का असालन तयार हो तो ज़रा सोचें कि कितना फाइदे मन होगा इसी सोच के तहट आपके दस्तरखान का शुबाय तहकीक नियाद अर्क रिजी से आपकी खेख़ाई के तहट फनों से तैयार करदा मैं डिशिस आपकी खितर पे पेश करता है आईए अप्री खुबाली चेक करते हैं सुब्हान अल्लाः माशाला हाई रेशी पे तैयार है और अब आखर में हम इसमें आजी करती शिवलावेज शामिल करेंगे और इसे इसमें मिला लेंगे नाजी नसी पे तैयार है उसे डिशाओड करते हैं रामत का कलम दान गया नेमते बाटे ता जे सम्त वो जी शान गया साथ ही मुन्वन्शी रामत का कलम दान गया सुनेजी नाजरीन दो तहर्या रात के खाने पर शाथादी के साथ शाही खुबाली सुनावल कीजिए नेमते बाटे ता जे सम्त वो जी शान गया नेमते बाटे ता जे सम्त वो जी शान गया साथ ही मुन्वन्शी राहमत का कलम दान गया साथ ही मुन्शी राहमत का कलम दान गया नेमते बाटे ता जे सम्त वो जी शान गया नेमते बाटे ता जे सम्त वो जी शान गया साथ ही मुन्वन्शी राहमत का कलम दान गया नेमते बाटे ता जे सम्त वो जी शान गया साथ ही मुन्शी राहमत के साथ कि अल्ला करीम की नेमतों का शुक्र अदा कर दे के साथ लब काइनात की नेमत वपर गोर फिकर भी करते रहेंगे जो कुरान करीम की भी दावत फिकर है और अन्बिया की सुन्त भी इंशाललाः अगले सिल्से में फिर बुलाकात होगी मद्यों में जेख देखते रहे हैं और इल्ब और इमान में अदाफात करते रहे हैं आमीन बिजाहिन नभीन आमीन स्लूललाव आलियों शल्लम सल्लूलाव अल्हाभी आदेखाओ